उत्तर प्रदेश में योगी आधितिनाथ ने सबसे पहले बूचण खानों पर रोक लगाना शुरू कर दिया ताबर तोड वहाँ पर कारवाई हो रही है मद्यप्रदेश में बूचण खानों पर सरकार का क्या रुख है इस मुद्धे पर बातचीत करने के लिए मद्यप्रदेश सरकार के परशुपालन मंत्री हमार साथ मौजूद है सर आप से जानना चाहेंगे मद्यप्रदेश सरकार का क्या रुख है देखिए उत्तर प्रदेश में अभी-अभी भारती जनताबाटी की सरकारवदी है वहां के मुद्धमंत्री जी ने जो भूचरण खाने बंद करने का जो निर्ने लिया है उनके इस निर्ने से हम सामत जहां तक मद्यप्रदेश का भी सवाल है यहां पर भी गो हत्या के ऊपर पुर्णपरती बंद है और जो उच्छ महत्रपुर्ण जो विशह है पानी हिंदु वाइनी हैं बजरंग दल हैं और आपके जो कई अनुशांगिक संगठन हैं उनके लगातार मांग रहती है कि क्या जो गो है जो गोवन्ष है उसके इस तरह से हत्या नहीं किया जानी चाहिए तो आपको नहीं लगता कि उत्रप्रदेश ने को धारन पेश कर दिया ह उसका अनुसरान कर सकता है तो मध्यप्रदेश में पहले से ही गोव हित्या के उपर प्रतिबंद का कानुन लगा हुआ है और यूपी में अभी निरनई हुआ है वेसे भी यहां पर मध्यप्रदेश में इसी उत्रणी सुमेशा नहीं है क्योंकि आज हर जितने भी मध्यप आनुवर जाते हैं उसको आमजन्ता भी रोकती है कई हमारे जो अजास किये संग्ठन है वो लोग भी इसमें काम करते हैं और सरकार उसको सही उत्यों कि वोकुल अभ्यान कि अपने शिर्वात कि एक किस तरह का भ्यान है और क्या कुछ किया जाया है देखिए मध्य प्रदे अभी हमारा मद्य प्रदेश के अंदर देश में दूद उत्पादन में हम छोथे स्थान पर रहें और इस साल में समस्ताओं की मध्य प्रदेश दूद उत्पादन में तीश्रे स्थान पर रहें और जो हमारा जो दूद उत्पादन की जो उत्ती हुई है वो देश की जो औरती है वो 6 परसेंट है और हमारे मध्य परदेश की 12 परसेंट है हम दूप्ध का उत्पादन ज्यादा से ज्यादा हो इसे दिशा में हम लोग कॉम कर रहें। इसके लिए भारत सर्कारों भी कुस्तों पूरी मदद कर रही है। और आने वाले समय में माननी ऐसका जी दीधान मंतरी जी का जो संकल्प है। क्रशी को आने वाले पांथ वाली दूगणी आई करना है। तो पशुपालन विभाग और मच्छपालन विभाग और कुटीर ग्राम उधियों के से रेशम की खेती जो हती है हमारे तीनों विभाग परशियाई को दूरनी करने में बहुत बड़ा मदद दा है अशुपालन मंतर ने साफ कर दिया है कि जहां तक गौवण्ष की हत्या का सवाल है मद्यप्रदेश में गौवण्ष की हत्या पूरी तरह से प्रतिबंदित है अलाकि बूचण खाने पर रोपने का जो निर्ण है वो मुख्यमंतिर के दुवारा लिया जा सकता है निशित तोर पर कहीना के उत्रप्रदेश ने जो नजीर पेश की है उसके बाद भाजपा शाषित राज्यों पर भी दबाव बढ़ गया है कि बूचण खाने पर वो अपना स्टेंड क्लियर करें केमरेमेन अनवर खान के साथ आशुतोष इंडिया फर्स्ट न्यूज भोबाद इंडिया फर्स्ट को बहुत बहुत सुफ़कामना है नया चैनल ख़वरों की दुनिया में नए आयाम इस्थापित करेगा और समाचारों के साथ साथ जो रचनात मक्काम समाज में होते हैं तो उसको भी प्रिकट करने का प्यास करेगा मेरी बहुत-बहुत सुफ़कामना है मुझे चैनल का नाम बहुत अच्छा लगा इंडिया फस्ट मैं भगवान से प्रात्ना करती हूं कि चैनल भी फस्ट रहे और जब आप इंडिया फस्ट की बात कह रहे हो कि अजयों को अपने नाम इंडिया फस्ट रखा है तो आपके चैनल से बमधाते हैं पूरी दुनिया को पता लगना चाहिए जिसमें बास्तों मुझे फस्ट मेरी पूरी पूरी शुब कामना इंडी जी चाहिए आपका ही इंडिया फर्ष्ट ये जो चैनल है जिस तेजी से आंगे बढ़ता है आपको आस्तोष जी को चैनल को इनके सहयोगियों को सब को बहुत शुब कामना मेरी जी